चंद्रपूर जीले में 1 अपरेल 2015 से शराब बंदी होकर अब शराब विक्रेता नस्दी की जीले से चंद्रपूर के विविद भागों में शराब इकटा करने के लिए विविद तरकीब चला रहे हैं कभी सिलेंडर में छुपा कर तो कभी माल वाहक ट्रक में से तो कभी कार को विशेश डिजाइन कर शराब तसकर शराब ला रहे हैं शराब बंदी होने के बावजूद शराब तसकर शराब विक्री के लिए नए नए पैतरे आजमा रहे हैं इसी के चलते दो वारदाते हमारे सामने आई हैं इस वक्त पुल रामनगर पुलीस स्थाना अंधर गत अभी तक कई कारवाई हो चुकी है। 25 दिसंबर को राद कंजर मोहले में शराब आने की जानकारी पुलीस को मिली। तभी डिबिस कौर्ट वहां पहुंचा। परन्तु पुलीस को देखते ही वहां से गाड़ी चालक भाग गया। उसका पीशा करने पर भी वहां पुलीस की पकड़ में नहीं आया। उस वक्त करीब 35 पेटी माल पुलीस ने हस्तगत किया। और जिस जगह माल उतारा गया। वहां एक आरोपी और जो गाड़ी चालक था उन पर गुनादागिल किया गया है। साथ ही इस वक्त उन्होंने बताया कि हमारी मोहिम अभी जारी है। अवेद शराब विकरी के लिए तैयार की गई नए तरकीप का 26 दिसंबर को पुलीस ने परदाफाश किया। इस वक्त पुलीस निरिक्षक संपच्योभान ने बताया कि 26 दिसंबर को दुरगापूर पुलीस स्टेशन परिसर में रहने वाल और उसका पीछा कर पुलीस ने उसे पुलीस स्टेशन परिसर में रासत में लिया। उसने अवेद शराब विकरी के लिए एक नए तरकीप बनाई है। उसने अपने गाड़ी पर लोहे का एक बखसा बनाया है जिसमें उपर के स्तर पर सिगडिया रखी है और नीचे स्तर पर शराब रखी गई है। मानों जैसे कि वे एक सिगड़ी विकरेता लग रहा है परन्तु इस भेज के पीछे लाखों की कमाई की जा रही है। पुलीस ने उसकी जाच करने पर पांच पेटी देशी शराब का माल हस्त गत किया। इस वक्त पुलीस निरिक्षक संपच अब इद शराब के लिए नएने ट्रेन तयार कर रहे हैं परन्तु चंद्रपुर पुलीस अधक प्रयास कर उनकी जानकारी निकाल कर शराब विकरेता उपर कड़क निर्बंद वो कारवाई कर रहे हैं और आगे भी ऐसी कारवाई शुरू रहेगी। तैल्या पुलीस अधित्त पकडला। तփवन यागे लिए नवीन ट्रेन तयार केलेला हैं याटिका नि अपने अपने मोटर साइकल्सुरू वरत एक लोकंदी बोक्स तयार केला हैं और आणि बोक्स माधे आज़ित्यानी साच्चे बद्द मान्दनी कीले लिए त्या ख प्रणतु चंदरपुर पूलीस आती से कसुची नानी महिती काड़ून या दारुचा विखरत्यांचे वर टे कड़क निर्बंद करताया